नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में ऊंची डिग्री रखने वाले को नहीं मिलेगी छोटी नौकरियां। Jharkhand में जिन लोगों के पास ऊंची डिग्रियां हैं वे निचले स्तर की सरकारी नौकरियों के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। राज्य में JSSC की परीक्षाओं की जो मौजूदा नियमावली है उसमें इस तरह के संशोधन का ड्राफ्ट राज्य सरकार के कार्मिक विभाग ने तैयार किया है। बता दें, विभाग की दलील है कि जिन नौकरियों के लिए मैट्रिक की अर्हता निर्धारित है उसकी परीक्षाओं के लिए मैट्रिक से ऊपर की शैक्षणिक योग्यता यानी इंटर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट भी बड़ी संख्या में आवेदन कर देते हैं। ऐसी स्थिति में मात्र मैट्रिक पास अभ्यर्थियों का हक मारा जाता है। Jharkhand में सरकारी कर्मचारियों की नियुक्ति के लिए परीक्षाएं आयोजित करने की जिम्मेदारी JSSC की है। कार्मिक विभाग ने JSSC परीक्षाओं की नियमावली में बदलाव का प्रस्ताव तैयार कर राज्य के मुख्य सचिव के पास विचारार्थ भेजा है। अगर इस प्रस्ताव को हरी झंडी मिल जाती है तो इसे अधिसूचित कर दिया जाता है, तो फिर मैट्रिक स्तर की परीक्षाओं के लिए इंटर, स्नातक या अन्य तरह की उच्च शिक्षा प्राप्त छात्र युवा आवेदन नहीं कर पाएंगे। हालांकि यह तय माना जा रहा है कि नियमावली में इस तरह का संशोधन होने पर इसका विरोध भी होगा। इसे कोर्ट में भी चुनौती दी जा सकती है। शिक्षक पर छात्राओं के साथ छेड़खानी का आरोप, सड़क पर उतरे ग्रामीण। Ranchi के पिठौरिया इलाके में स्थित एक स्कूल के शिक्षक पर स्कूली छात्राओं के साथ छेड़खानी करने का मामला सामने आया है। मामला सामने आने के बाद ग्रामीण आक्रोशित हो गए और आरोपी पर कार्रवाई की मांग को लेकर सैकड़ों की संख्या में ग्रामीणों ने पिठौरिया थाना का घेराव कर दिया। पूरा मामला पिठौरिया स्थित निश्चय मेमोरियल स्कूल का है। स्कूल के शिक्षक जगन्नाथ मिश्रा पर तीन नाबालिग छात्राओं के साथ छेड़खानी का आरोप है। हालांकि पुलिस ने मामले में त्वरित कार्रवाई करते हुए आरोपी शिक्षक को गिरफ्तार भी कर लिया है। बता दें, स्कूल में छेड़खानी की घटना सामने आने के बाद आसपास के ग्रामीण बेहद आक्रोशित हो गए। आक्रोशित ग्रामीण परंपरागत हथियार के साथ सड़क पर उतर गए। कुछ ग्रामीण सड़कों पर हंगामा करने लगे, वहीं कुछ ग्रामीण ने थाने का घेराव किया। नेता प्रतिपक्ष मामला में अधिवक्ता बोले, स्पीकर को निर्देशित नहीं कर सकता हाईकोर्ट। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र 28 जुलाई से शुरू होने जा रहा है। अभी तक सदन बिना नेता प्रतिपक्ष के चल रहा है, क्योंकि बाबूलाल मरांडी पर दल बदल मामले में स्पीकर ट्रिब्यूनल का फैसला आना बाकी है। इसी बीच यह मामला हाई कोर्ट तक पहुंचा है। बता दें, विधानसभा की ओर से अधिवक्ता अनिल कुमार द्वारा दायर शपथ पत्र में कहा गया है कि जब तक दल बदल मामले में स्पीकर ने ट्रिब्यूनल से फैसला नहीं आ जाता तब तक हाई कोर्ट संबंधित आदेश पर किसी तरह का हस्तक्षेप नहीं कर सकता, साथ ही कोई निर्देश भी नहीं दे सकता। सरकार की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने पक्ष रखा। उन्होंने कहा है कि संविधान के अनुच्छेद 212 एक दो के तहत कोर्ट को विधानसभा अध्यक्ष की कार्यवाही में किसी तरह का हस्तक्षेप का अधिकार नहीं है।
बीजेपी ने चलाया महाजनसंपर्क अभियान। लोकसभा चुनाव में राज्य के सभी चौदह लोकसभा सीटों पर भाजपा का परचम लहराना हमारा संकल्प है। यह बातें पूर्व विधायक सह प्रदेश भाजपा उपाध्यक्ष गंगोत्री कुजूर ने कही है। उन्होंने भाजपा कार्यकर्ताओं से एकजुट होकर मोदी के नौ साल बेमिसाल के अवसर पर आयोजित महाजनसंपर्क अभियान के दौरान मोदी सरकार के जनहित में किए कल्याणकारी योजनाओं और कार्यक्रमों को जन जन तक पहुंचाने का आह्वान किया। भाजपा बेड़ो मंडल और नरकोपी मंडल की युवा मोर्चा के संयुक्त तत्वावधान में मोदी के नौ साल बेमिसाल के तहत बेड़ो प्रखंड के विभिन्न गांवों में सोमवार को महाजनसंपर्क अभियान के दौरान बतौर मुख्य अतिथि बोल रही थी। मणिपुर हिंसा का विरोध। मणिपुर में हिंसा के खिलाफ आदिवासी संगठन मुखर हो गए हैं। इसको लेकर देश और प्रदेश में विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। इसी को लेकर सोमवार को आदिवासी संगठनों के द्वारा रांची में केंद्र और मणिपुर सरकार का पुतला जलाया गया। रांची जिला के बेड़ो प्रखंड मुख्यालय में मणिपुर हिंसा के खिलाफ विभिन्न आदिवासी संगठनों ने विरोध प्रदर्शन किया, विरोध रैली निकाली और केंद्र सरकार और मणिपुर सरकार का पुतला दहन किया गया। यह रैली प्रखंड मुख्यालय से मणिपुर सरकार मुर्दाबाद, भाजपा सरकार मुर्दाबाद के नारे लगाते हुए महावीर चौक, थाना गेट, जिला परिषद, बाजार टांड, देवी मंडप होते हुए पोस्ट ऑफिस से वापस महावीर चौक में आकर सभा में तब्दील हो गई। रांची में एक महीने में बिना हेलमेट पचास हजार की पहचान, अब घर पहुंचेगा चालान। राजधानी रांची में अस्थायी निवासी करते हैं या आसपास के इलाके से रांची पहुंचते हैं तो यातायात नियमों की अनदेखी कतई न करें, नहीं तो आपकी समस्या बढ़ सकती है और एक छोटी सी भी भूल भारी पड़ सकती है। दरअसल शहर में अब ई चालान की व्यवस्था शुरू हो गई है और इसके लिए रांची स्मार्ट सिटी की ओर से राजधानी रांची के चप्पे चप्पे पर विभिन्न प्रकार के अत्याधुनिक तरीके से लैस उपकरणों का इस्तेमाल किया जा रहा है। इन उच्च तकनीक वाले उपकरणों के माध्यम से शहर की सड़कों पर चलने वाले सभी वाहनों की गहन निगरानी की जा रही है एवं यातायात नियम का पालन नहीं करने वालों को स्वतः इस सिस्टम के तहत चिन्हित कर ई चालान भेजा जा रहा है। परिवहन विभाग और यातायात पुलिस के साथ समन्वय स्थापित कर रांची स्मार्ट सिटी के कमांडर सेंटर से ये चालान निर्गत किए जा रहे हैं। बता दें, एक महीने में अब तक केवल हेलमेट नहीं पहनने वालों के रूप में पचास हजार से ज़्यादा लोगों को चिन्हित कर लिया गया है। इन्होंने किस स्थान पर नियम तोड़ा और गाड़ी सहित सभी विवरण ट्रैफिक पुलिस को भेजा जा चुका है। रांची यातायात पुलिस इस डाटा के आधार पर ई चालान भेजना शुरू कर दी है। रांची पुलिस और एटीएस की बड़ी कार्रवाई। रांची पुलिस और एटीएस ने तीन हत्या और कई जगहों पर गोलीबारी की वारदात को अंजाम देने वाले रोहित मुंडा उर्फ बीड़ी को सोमवार को दबोच लिया है। दोनों टीमों ने बीड़ी के साथ शुभम विश्वकर्मा और अभिषेक मलिक को भी गिरफ्तार किया है। पकड़े गए तीनों आरोपी लामा गैंग के मुख्य सदस्य और शूटर हैं। आरोपियों से पूछताछ में एटीएस को कई अहम जानकारी भी मिली है। आरोपियों ने एटीएस को बताया है कि कालू लामा की हत्या में शामिल कुख्यात लवकुश शर्मा, सोनू शर्मा और उसके गुर्गे उनकी गैंग के निशाने पर हैं। लवकुश शर्मा और सोनू शर्मा के जेल से निकलते ही उनकी हत्या की पूरी प्लानिंग की गई। मुख्य आरोपी रोहित मुंडा उर्फ बीड़ी ने बताया है कि जमीन कारोबारी और लवकुश शर्मा गैंग के सदस्य बिट्टू खान का कालू की हत्या में काफी अहम रोल था।
मुहर्रम जुलूस को लेकर पुलिस अलर्ट, 2000 फोर्स तैनात। Ranchi में मुहर्रम का जुलूस 29 जुलाई को निकाला जाएगा। जुलूस में शांति व्यवस्था के लिए पुलिस पूरी तरह से अलर्ट पर है। शहर के प्रमुख चौक चौराहे पर अभी से ही पुलिस की तैनाती कर दी गई है। सुरक्षा के मद्देनजर जिले भर में 2000 अतिरिक्त फोर्स की तैनाती की जाएगी, जिसमें जिला बल, जैप, रैप, सैप, आईआरबी शामिल हैं। शहर में लगे सीसीटीवी कैमरे से भी पूरे जुलूस की निगरानी की जाएगी। जुलूस की मॉनिटरिंग कंट्रोल रूम से होगी। इसके लिए कंट्रोल रूम में भी जवानों की तैनाती रहेगी। बता दें, एसएसपी ने सभी कैमरों को दुरुस्त करने का भी निर्देश दिया है। एसएसपी किशोर कौशल ने हिंद पीढ़ी, लोअर बाजार, चुटिया, डोरंडा, लालपुर, बरियातू समेत अन्य थाना के थानेदारों को सख्त निर्देश दिया है कि वे प्रतिदिन इलाके में गश्त लगाएं। एनेस्थीसिया के ओवरडोज से बच्चे की मौत, डॉक्टर की लापरवाही। रिम्स में सोमवार को 15 वर्षीय अली खान की मौत हो गई। परिजनों ने मौत का कारण एनेस्थीसिया के ओवरडोज को बताया है। मृतक की माता ने सदर अस्पताल के डॉक्टर एस अली पर लापरवाही का आरोप लगाया और कहा कि उनके कारण ही उनके बेटे की मौत हो गई। उन्होंने बताया है कि उनके बेटे का पैर टूट गया था, जिसके बाद इलाज के लिए सदर अस्पताल ले गई। वहां डॉक्टर एस अली ने बताया कि ऑपरेशन में वक्त लगेगा, जिसके बाद आयुष्मान योजना के तहत ही इलाज के लिए निजी अस्पताल पहुंचे। वहां भी डॉक्टर एस अली को ही ऑपरेशन करना था। मृतक की माता ने आरोप लगाया है कि ऑपरेशन से पूर्व दो बार एनेस्थीसिया दिया गया, जिससे बेटा कोमा में चला गया। जब उन्होंने बेटे से मिलना चाहा तो डॉक्टर ने मना किया। मिन्नत करने के बाद जब मिली तब बेटे का शरीर ठंडा होने लगा। यहाँ मामला बिगड़ने लगा तो आनन फानन में 23 जुलाई की देर रात मरीज को रिम्स ले जाने के लिए दबाव दिया गया। कहा गया कि इलाज में जो भी खर्च होगा वो हॉस्पिटल की तरफ से दिया जाएगा और रिम्स इलाज के लिए उनकी मौत हो गई। पीएम किसान की चौदहवीं किस्त 27 जुलाई को होगी जारी। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के चौदहवें किस्त का किसान बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अब किसानों के इंतजार जल्द ही खत्म होने वाला है। दरअसल 27 जुलाई को पीएम किसान की चौदहवीं किस्त जारी हो जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार पीएम नरेंद्र मोदी किसानों के खाते में पीएम किसान सम्मान निधि की चौदहवीं किस्त किसानों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे। अगर आप भी इस योजना से जुड़े हुए हैं तो आपके लिए यह खबर महत्वपूर्ण है। बता दें, इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो जल्द से जल्द पीएम किसान के अधिकृत वेबसाइट पर जाकर सारे काम निपटा ले, नहीं तो चौदहवीं किस्त का पैसा अटक सकता है। बता दें कि अब तक किसानों के खाते में तेरहवीं किस्त का पैसा फरवरी महीने में ही डाल दी गई थी। फ्री में आयुष्मान कार्ड बनवा रही Jharkhand सरकार। 21 जुलाई से Jharkhand सरकार के द्वारा सभी जिलों में आयुष्मान पखवाड़ा अभियान चलाया जा रहा है। यह अभियान 4 अगस्त तक चलेगा। इसमें ऐसे लाभार्थी को चिन्हित किया जाएगा आयुष्मान भारत योजना के पात्र हैं लेकिन उनका कार्ड नहीं बन सका है। इसके अंतर्गत सहायता दीदी घर घर जाकर ई केवाईसी के माध्यम से आयुष्मान कार्ड बना रही है। ज्ञात हो कि इस कार्ड के जरिए सभी लाभुकों को प्रतिवर्ष 5 लाख तक का इलाज मुफ्त में किया जाता है। इस कार्ड के एवज में किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं देना होगा। ऐसे लोग जो हरा, पीला और गुलाबी राशन कार्ड धारी हैं वे इस योजना का लाभ ले सकते हैं। आयुष्मान कार्ड बनवाने के लिए आपके पास राशन कार्ड और आधार कार्ड का छायाप्रति होना जरूरी है।
28 जुलाई से Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र। 28 जुलाई से शुरू हो रहे Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र को लेकर 27 जुलाई को सत्ता पक्ष व विपक्ष दल के विधायकों की बैठक बुलाई गई है। इसमें विपक्षी दल भाजपा की ओर से सरकार को घेरने की रणनीति बनाई जाएगी। वहीं सत्ता पक्ष के विधायक विपक्ष को करारा जवाब देने के लिए अपनी रणनीति बनाएंगे। सत्ता पक्ष के विधायकों की बैठक 27 की शाम मुख्यमंत्री आवास में बुलाई गई है। इससे पहले दिन के साढ़े बारह बजे कांग्रेस विधायक दल की बैठक मंत्री आलमगीर आलम के डोरंडा स्थित सरकारी आवास में होगी। वहीं भाजपा विधायक दल की बैठक भी सत्ताईस जुलाई को होगी। इसमें विधानसभा में सरकार को घेरने की रणनीति बनेगी। धन्यवाद।